नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 10 और NCERT का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस live interactive phone in session में। और हम अपने सभी देखने वालों को बता दें कि आप ई विद्या चैनल नंबर 10 देख रहे हैं और आज हम इस सेशन में बात करने वाले हैं साइंस के 10वीं क्लास के बच्चों के लिए। और हम टॉपिक लेकर आए हैं Chemical Reactions and Equations और इस पर हम बात करेंगे और आपको विस्तार से जानकारी देंगे हमारे एक्सपर्ट जो हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुकी हैं। चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं मिस पूनम कत्याल, आप टीजीटी नेचुरल साइंस से retired from directorate of education Delhi. Ma'am आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much.
और इससे पहले कि हम ये सेशन शुरू करें, हम अपने सभी देखने वालों को बता दें कि आप किन माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं with all your queries and doubts and questions if you have any. आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. और हम आपके पार्टिसिपेशन का इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि हम ये सेशन आपके लिए लेकर आए हैं। और इससे पहले कि हम ये सत्र शुरू करें, बहुत ज़रूरी सूचना हम आप सभी के साथ साझा करना चाहेंगे regarding India G twenty presidency. We are indeed very proud that India assumed G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation that deeply committed to democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all. And in doing so, manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or we can say the whole world is one family. With that very important piece of information, let's quickly begin this particular session जिसमें हम बात करेंगे Chemical Reactions and Equations पे। तो मैम हम आज सीधे आपके पास आते हैं और आपसे जानना चाहेंगे कि Chemical Reactions and Equations की जब हम बात करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें इसमें आती हैं और क्या-क्या चीज़ें आप हमारे बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए अभी लेकर आए हैं।
बिल्कुल, तो आज का हमारा सेशन जैसा कि पता लग ही गया है कि Chemical Reactions and Equations है। इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमारे माइंड में बहुत सी बातें आती हैं, जैसे कि अगर आपकी मम्मी रात को दूध बाहर रख दे गर्मी के दिनों में तो वो क्या हो जाता है, बताइए मैम।
मैम फट जाता है, खराब हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल खराब हो जाता है, राइट।
हम्म
फिर इसी तरह से अगर आपके घर में तवा है जो कि लोहे का होता है या लोहे की कील है या कोई भी चीज़ जो लोहे की बनी हुई है, उसको हवा में थोड़े दिनों के लिए रख दिया जाए तो आपको कुछ दिनों के बाद उसमें कुछ चेंज नज़र आता है।
हम्म हम्म।
क्या कहते हैं उसको कि बिल्कुल जंग लग जाता है ना।
मैम उसमें जंग लग जाती है, रस्ट लग जाता है। हम्म।
हाँ, इसी तरह से अगर गर्मियों के दिनों में आटा या चावल का आटा डाल रख दें और सुबह जब देखें तो वो फूल जाता है, यानी फर्मेंट हो जाता है हम बोलते हैं।
हम्म। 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 राइट। हम्म।
ऐसी ही कई चीजें होती हैं जो हमारे आसपास होती रहती हैं।
हम्म।
तो यहाँ से हमें ये भी पता लगता है कि हमारे आसपास बहुत से ऐसे रिएक्शंस होते रहते हैं, लेकिन हम उसको वैसे तो जानते हैं कि ये रिएक्शंस हैं, मगर वो रिएक्शंस कौन से हैं ये हम नहीं जान पाते।
हम्म। हम्म। अब यस मैम, जैसे आपने हमारे साथ ये एग्जांपल्स शेयर किए और हम ये देखते हैं कि हमारे किचन में बहुत सारे रिएक्शंस आते हैं और हम इनको जनरली देखते रहते हैं, लेकिन कभी हमने उस नज़रिए से देखा नहीं।
ऐसा ही तो है। हाँ।
हम्म।
बिल्कुल, वो हम बस खाली देख के ना छोड़ देते हैं, लेकिन आज हम उसकी केमिस्ट्री जानेंगे और यही है इस चैप्टर का एसेंस भी।
हम्म। जी।
तो हम चलते हैं अपने इस चैप्टर पे। तो एक्चुअली होता क्या है कि हमारे आसपास जो रिएक्शंस होते हैं ना, ये एक तरह का चेंज होता है और चेंज जो है वो दो टाइप के होते हैं, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज, जिसको कि हम देखते रहते हैं।
हम्म।
अगर हम फिजिकल चेंज की बात करें तो हमारे आसपास ना बहुत सी ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि किसी चीज़ का कलर, उसकी हार्डनेस, उसकी रिजिडिटी या उसकी फ्लूइडिटी, मतलब वो कितना बह सकता है, उसकी क्या डेंसिटी है, उसका क्या बॉइलिंग पॉइंट है, ये सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। और जब हम इन फिजिकल प्रॉपर्टीज को देख तो लेते हैं और जब इनका इंटर कन्वर्जन देखते हैं, यानी कि ये क्या होता है कि अगर आपके पास मान लीजिए सपोज कि मैंने एक कागज का कप, टुकड़ा दे दिया आपको और आपने क्या किया, उस कागज को मैंने कहा इसके दो टुकड़े कर दीजिए, तो आपके पास क्या रहेगा?
हम्म। मैम टूट फटे हुए कागज, हाँ कागज, हाँ।
कागज ही रहेगा, कागज ही रहेगा, कोई चेंज नहीं आया, यानी कि जो प्रॉपर्टी कागज की थी वो अभी भी वही की वही बनी रही।
हम्म।
इसी तरह से जो भी चीज, अगर मान लीजिए मैंने कोई पत्थर दिया, आपने पत्थर को तोड़ दिया, सिर्फ उसका आकार बदला, लेकिन पत्थर तो पत्थर ही रहा।
हम्म। जी।
तो जब भी कोई चीज किसी भी सब्सटेंस की जो प्रॉपर्टी है उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी में कोई चेंज ना आए तो उसे हम कहते हैं फिजिकल चेंज, राइट।
हम्म। ओके, ठीक।
और इसके बहुत से एग्जाम्पल्स होते हैं, हम जो अपने आसपास देखते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे ना तो वो है पानी।
हम्म।
पानी हमें, हम जानते हैं कि हमें तीन स्टेट में मिलता है और ये बच्चे भी जानते हैं क्योंकि नाइन्थ क्लास में ये स्टेट्स ऑफ मैटर में पढ़ भी चुके हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और पानी अगर आपके पास लिक्विड स्टेट में है, अगर आपने उसको फ्रीजर में रख दिया तो वो आइस बन जाता है, और अगर इसी पानी को आपने गैस के ऊपर रख दिया तो वो स्टीम बन जाता है।
राइट। हम्म।
लेकिन अब तीनों स्टेट में किसको पानी ही कहेंगे?
कुछ और तो नहीं कहेंगे, चाहे वो भाप भी है तो भी तो कहेंगे पानी की भाप है।
हम्म। हम्म।
अगर वो बर्फ भी बनी ना तो कहेंगे पानी का बर्फ बना,
तो फॉर्म ऑफ पानी, मतलब जो पानी का है असलियत जो है वो तो वही रहेगी, राइट।
राइट। तो ये फिजिकल चेंज हुआ, ठीक है।
हम्म।
तो ये एक चेंज हुआ।
हम्म।
दूसरा चेंज जो हमारी सराउंडिंग में हम जिसको नोटिस करते हैं वो है केमिकल चेंज।
हम्म।
अब केमिकल चेंज जितने भी हमारे आसपास होते हैं, अगर मान लीजिए मैंने कैंडल जला दी एक, या कहीं पे आग लगी, थोड़ी देर के बाद जब वो लकड़ी जल के, अ, मतलब बुझ जाएगी तो अब आपको क्या मिलेगा?
हम एशेस?
एशेज मिलेंगे।
हम्म।
क्या आप उससे वापस लकड़ी ला सकते हैं?
नहीं।
और आपको जो एशेस की प्रॉपर्टीज हैं वो लकड़ी से अलग है,
हम्म। हम्म।
लकड़ी से तो डिफरेंट हुई ना।
हम्म।
तो यहाँ से ये बिल्कुल क्लियर हो गया ना कि एक अगर हमने बर्निंग का एग्जाम्पल लिया तो इसमें जो ओरिजिनल सब्सटेंस था और फाइनल सब्सटेंस दोनों की प्रॉपर्टीज में डिफरेंस है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इस प्रोसेस के दौरान one substance reacts with the another one to undergo a chemical change.
हम्म।
उसका जो केमिकल कॉम्पोजिशन है उसमें चेंजेस आ जाता है। आप कितना भी कारण हटा दीजिए कि आपने, अ, जला लिया था, आप उसको ठंडा कर दीजिए कि नहीं भी अब हम नहीं जला रहे, तो वापस आपको लकड़ी नहीं मिलेगी।
हम्म।
तो इस तरह से हमारे सराउंडिंग में बहुत से ऐसे रिएक्शंस होते रहते हैं जो कि केमिकल चेंज के फॉर्म में हमें दिखते हैं, और ये जितने भी केमिकल चेंजेस हैं ये सारे Chemical Reactions हैं। क्यों?
ओके।
क्योंकि हमें न्यू सब्सटेंस मिलता है, राइट।
हम्म।
तो ये इसी बात को हम आज के अपने चैप्टर में देखेंगे।
राइट।
अब देखिए आपके सामने बच्चों यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट दिखाया जा रहा है, लेकिन एक्चुअली ये है क्या, इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया है कि आपने एक हाथ दिखाई दे रहा है, उसमें टोंग पकड़ा हुआ है जैसे संसी की तरह, और उसके ऊपर मैग्नीशियम रिबन लिया गया है। ये मैग्नीशियम रिबन को जलाया गया, तो जलाने के बाद जो मैग्नीशियम रिबन था ना वो रिबन के फॉर्म में था, जैसे रिबन होता है पट्टी की तरह, और ये मेटल है तो हार्ड भी है, लेकिन जब इसे जलाया गया तो जलाने के बाद ऐसा इस एक्टिविटी में देखा जाता है कि इसकी जो एशेज होती है ना पाउडर के फॉर्म में, वो एक पेट्री डिश में इकट्ठी कर ली गई।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब अगर हम ये पूछें आपसे कि जो ओरिजिनल हमारे पास मैग्नीशियम था वो हवा में जला और जलने के बाद उसने एक कंपाउंड बना दिया, तो हमको वापस मैग्नीशियम रिबन तो नहीं मिलेगा, हमारे पास तो अब जो पाउडर के फॉर्म में आ गया।
हम्म।
तो ये क्या हुआ, एक तरह का एक केमिकल चेंज हुआ, ठीक है।
हम्म।
तो अब हम इसको देखेंगे कि ये कैसे केमिकल चेंज है।
हम्म।
इसी तरह से और भी बहुत से रिएक्शन है, जैसे कि एक क्या किया गया कि अमोनिया गैस है और उस अमोनिया गैस में अगर आपने एक रुई के फाहे में अमोनिया गैस लिया या हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया और जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं, HCl भी और अमोनिया भी, तो रिएक्ट करने के बाद ना ये एक वाइट फ्यूम्स बना देते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर मेरे मुंह से जैसे निकल रहा है कि अमोनिया गैस, या मैंने बोला हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो बोला, ये भी एक्चुअली गैस के फॉर्म में होती है, फ्यूम्स के फॉर्म में, जब हम इसको कॉन्सेंट्रेटेड लेते हैं तो।
हम्म।
और जब ये दोनों रिएक्ट करते हैं ना, तो जो नया कंपाउंड बनता है अमोनियम क्लोराइड, वो सॉलिड होता है। ये एक्टिविटी अगर बच्चे करके देखेंगे लैब में अपने, तो वो इस बात को बिल्कुल समझ जाएंगे। तो यहाँ पर भी आप देखिए कि दो गैसेस ली गई थी और उनसे एक सॉलिड बना, तो नया सब्सटेंस बन गया।
हम्म। हम्म।
वाजिब है कि जो नया सब्सटेंस बना तो कोई ना कोई केमिकल चेंज ही हुआ, राइट।
हम्म।
अच्छा, इसी तरह से मैं एक अब और एक आपको एक्टिविटी दिखा रही हूँ। यहाँ पे क्या किया गया, दो बीकर लिए गए हैं।
मैम, यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन लेना चाहूँगी। जब हम Chemical Reactions की बात कर रहे हैं और तो हम Chemical Reactions कर रहे हैं तो हमें एक थर्ड सब्सटेंस मिल रहा है, तो क्या ये मैंडेटरी है कि हर केमिकल रिएक्शन में हमारे पास तीसरा जो सब्सटेंस आए ही आए?
जी जी, आएगा ही, वो नया होगा तभी तो वो केमिकल चेंज है।
ओके। हम्म। ओके।
अगर वो नया सब्सटेंस नहीं होता, उसकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट नहीं होती, तो वो केमिकल चेंज नहीं होगा, वो फिर फिजिकल चेंज हो गया।
हाँ, हाँ। हम्म। ओके। हम्म।
जैसा कि हमने एग्जाम्पल लिया था कि आइस का, आइस को आपने मेल्ट कर दिया, पानी मिल गया आपने, हाँ, उसकी प्रॉपर्टीज पानी वाली ही रहेंगी।
हम्म। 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 तो स्टेट्स उसकी बदलती रहें। हम्म। हम्म।
लेकिन जब हम केमिकल चेंज की बात कर रहे हैं तो जैसे हमने एक एग्जाम्पल लिया था कि मैग्नीशियम वाला और फिर मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, पाउडर वाला बना, या हमने अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड को लिया तो अमोनियम क्लोराइड बना जो कि सॉलिड होता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब अगर मैं चाहूँ ना कि इस सॉलिड से मैं वापस गैस ले आऊँ तो मैं नहीं बना सकती, क्योंकि हमको तो नया सब्सटेंस मिल गया।
हम्म। हाँ।
तो ये तो जहां पे भी केमिकल चेंज होगा वहां पर केमिकल रिएक्शन होगा ही होगा।
हम्म। ओके।
इसीलिए हम इतनी सारी एक्टिविटीज की बात कर रहे हैं और यही बात हम बत-, बताना भी चाहते हैं कि हम किस तरह से जान पाएंगे कि केमिकल रिएक्शन कब हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम पहले एक्टिविटीज की बात कर रहे हैं, ठीक है।
श्योर।
तो हमने पिछले वाले में देखा कि हमारी जो है स्टेट्स चेंज हो गई, ठीक है ना, गैस से हमको सॉलिड स्टेट में मिला।
हाँ, हाँ। हम्म।
अब जो ये वाली एक्टिविटी अगर आप बच्चों ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर देखिए दो बीकर है और दोनों में लिक्विड्स लिए गए हैं और दोनों ही कलरलेस हैं, मतलब कोई रंग नहीं दिखाई दे रहा, ट्रांसपेरेंट है।
हम्म। हम्म।
अब जैसे ही एक सब्सटेंस को, बता भी दूं कि एक बीकर में पोटेशियम आयोडाइड है तो दूसरे में लेड नाइट्रेट है।
हम्म।
जैसे ही पोटेशियम आयोडाइड को लेड नाइट्रेट के सॉल्यूशन में डाला तो आप सेकंड वाला बीकर देखिए, आपको येलो कलर का कुछ कुछ चेंज दिखाई दिया।
हम्म।
देखा, नया सब्सटेंस बन गया ना, तो केमिकल चेंज तो हो ही गया।
राइट। हम्म।
यानी कि ज-, और जब आप उसमें पूरा डाल देंगे ना तो आप देखेंगे कि बिल्कुल कंप्लीटली वो येलो कलर का हो जाएगा और थोड़ी देर के लिए अगर आप रख भी देंगे ना तो वो नीचे प्रेसिपिटेट भी बन जाएगा, वो सेटल हो जाएगा।
हाँ। ओके।
वो क्यों सेटल होगा? क्योंकि वो इनसॉल्युबल है। कोई भी चीज अगर हम किसी चीज में घोल दें तो जब तक हम उसको हिलाते रहेंगे तो हमें लगेगा कि भाई ये तो इसमें घुल रही है, लेकिन अगर वो सब्सटेंस उसके अंदर घुलनशील नहीं है, जो नया सब्सटेंस बना है इनसॉल्युबल है, तो आप थोड़ी देर उसको शांत रख दीजिए, पाँच दस मिनट या पंद्रह मिनट, तो आप देखेंगे कि वो सेटल हो जाएगा।
हम्म।
तो यहाँ से ये पता लग जाएगा कि जो नया सब्सटेंस बना है वो इनसॉल्युबल है, इसलिए वो सेटल हो गया, राइट।
हम्म। हम्म।
तो ये एक और एक्टिविटी हो गई। तो यहाँ पे हमने जो नोटिस किया वो क्या किया? चेंज इन कलर, तभी तो नया सब्सटेंस बना ना, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब हम इसी तरह से तीसरी एक्टिविटी देखते हैं। इस तीसरी एक्टिविटी में क्या किया गया है कि एक कॉनिकल फ्लास्क लिया गया है, उस कॉनिकल फ्लास्क में जिंक के कुछ ग्रैन्यूल्स पहले से ही डाल के रख दिए और ऊपर से जो निकास नली होती है वहां से इसके अंदर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला। आप डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड भी डाल सकते हैं, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी डाल सकते हैं, मगर यही दो एसिड लीजिएगा, तीसरा कोई और एसिड ना लेके इस एक्सपेरिमेंट को करिएगा। Either you take sulphuric acid और you take dilute hydrochloric acid. जैसे ही इसके अंदर आप डालेंगे ना तो क्या होगा कि एक गैस निकलती है और वो गैस का हम टेस्ट करते हैं तो हमें पता लग जाता है कि कौन सी गैस है।
हम्म।
बट यहाँ पर अगर आपको गैस के फॉर्म में कोई चीज़ बाहर निकल रही तो आप देख के ही कह देंगे कि भाई यहाँ से तो गैस निकल रही है।
हम्म।
वो जब हम रिएक्शन करेंगे तो हम बता सकते हैं कि इसके अंदर से हाइड्रोजन गैस निकलती है। बट अभी यहाँ पर ये मैटर नहीं है। यहाँ पर बच्चों आपको ये नोटिस करना है कि जब जिंक हाइड्रोक्लोरिक एसिड या सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो एक गैस निकलती है, ठीक है।
हम्म।
तो हमारे पास एक नई चीज आई, क्या आया? एवोल्यूशन ऑफ गैस।
हम्म।
हमने नोटिस कर लिया ना जब कोई धुएं की तरह से बाहर निकलेगा तो। फिर साथ में इसी एक्सपेरिमेंट में आपने जैसे ही जब जिंक ग्रैन्यूल लिया था, अ, लेंगे आप ये कॉनिकल फ्लास्क में और उसको अगर आप देखेंगे तो वो ठंडा सा लगेगा। जब आप ये रिएक्शन परफॉर्म करते हैं और कॉनिकल फ्लास्क को नीचे से टच करते हैं ना, तो आपको ये लगेगा कि इसका टेम्परेचर रेज हो गया।
ओके।
तो ये भी एक नया परिवर्तन दिखाई दिया, पहले तो नहीं था, पहले वो ठंडा था, आपने कोई गैस नहीं लगाई, आपने इसको कोई बर्न नहीं किया, क्योंकि किसी भी चीज का टेम्परेचर तभी तो बढ़ता है जब हम उसको हीट पे देते हैं या हम गैस के ऊपर रखते हैं या बर्नर लगा देते हैं, वो सब तो हमने किया नहीं।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
इसका टेम्परेचर रेज हो गया। तो हमने क्या देखा कि कुछ हमने जो एक्टिविटीज परफॉर्म करी, उस एक्टिविटीज के थ्रू हमें कुछ चेंजेस नजर आए। जब हमने पहली एक्टिविटी की थी जिसमें हमने अमोनिया लिया था और हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया था, तो वो अमोनियम क्लोराइड में कन्वर्ट हो गया था। वहां पे हमने देखा था चेंज इन स्टेट, ठीक है ना।
हम्म।
दूसरी जब हमने एक्टिविटी करी थी तो हमने उसमें क्या किया था कि पोटेशियम आयोडाइड लिया था और लेड नाइट्रेट लिया था, और हमने क्या देखा बीकर में चेंज की येलो कलर का एक सब्सटेंस बना जो कि लेड आयोडाइड है। ये आप आगे पढ़ेंगे, लेकिन नोटिसेबल पॉइंट था कि कलर चेंज हो गया था, तो चेंज इन कलर नोटिस किया।
राइट।
तीसरा जब हमने एक्सपेरिमेंट किया था जिंक ग्रैन्यूल्स के साथ और उसमें सल्फ्यूरिक एसिड डाला, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, तो डालते ही एक हमको गैस दिखाई दी थी बाहर निकलती हुई, यानी कि हमने एक तीसरा चेंज क्या नोटिस किया, एवोल्यूशन ऑफ गैस।
हम्म।
और साथ ही साथ जब आपको ये बताया गया कि आप उस कॉनिकल फ्लास्क को टच करके देखेंगे तो आपको चेंज इन टेम्परेचर भी दिखाई देगा। तो इस तरह से हमने चार तरह के परिवर्तन देखे और यही चार परिवर्तन ज्यादातर नोटिसेबल होते हैं, हम जिसको आसानी से देख भी पाते हैं।
हम्म। हम्म। देख पाते हैं।
आप अगर आप अपने आसपास ही देखिए, अगर मैंने कहा कि आटा जो था रखा आपकी मम्मी ने, या डोसा का जो बैटर होता है हम उसको रात भर रख देते हैं और जब हम उसको सुबह देखते हैं वो फर्मेंट हो जाता है, तो देखिए उसके अंदर से बुलबुले निकलते हैं गैस के, तो एवोल्यूशन ऑफ गैस आ गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो आप कह देंगे ना कि ये केमिकल चेंज है, ठीक है कि नहीं।
जी। जी।
इसी तरह से जब हमने तवा की बात की थी कि आयरन का तवा या लोहे की पिन हम कहीं बाहर रख देते हैं और कुछ दिनों के बाद नोटिस करते हैं तो नमी के कारण उसके ऊपर जंग लग जाता है। और देखिए लोहे का कलर तो ग्रेइश ब्लैक होता है, लेकिन जंग का कलर क्या होता है?
हम्म। मरून रेड सा।
यस, ब्राउनिश रेड, है ना। तो कलर चेंज, तब आप कहेंगे ना केमिकल चेंज है, मतलब ये आप बिल्कुल आसानी से देख के कह सकते हैं ना।
हम्म। जी, केमिकल चेंज, राइट। हाँ।
तो इसी तरह से हम अपने आसपास कई ऐसे रिएक्शंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम सांस ले रहे हैं और अगर मैं आपको कहूं कि आप अपने मुंह के आगे अपना हाथ रखिए, रखिए मेरे साथ रखिए आप भी, और सांस छोड़िए, जैसे ही आप हाथ से मतलब सांस छोड़ेंगे आपको गर्माहट महसूस होगी, यानी कि आपका हाथ गर्म हो गया, टेम्परेचर चेंज इन टेम्परेचर, तो ये केमिकल रिएक्शन है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इसका मतलब कि जो ये ब्रीदिंग हुई थी, ये रेस्पिरेशन भी एक केमिकल रिएक्शन है।
ओके।
तो हमारे आसपास बहुत होते हैं केमिकल रिएक्शन, इसी चीज को हम आज देखेंगे, राइट।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा सभी बच्चों को कि सबसे पहले हमने चेंजेस की बात की थी। जस्ट अ रिकैप कि दो टाइप के चेंजेस होते हैं, physical change and chemical change. फिर जो केमिकल चेंजेस हमने देखे, जिसे हमने कहा कि जब भी कभी हमें केमिकल चेंज दिखाई देगा, दैट मीन्स कि वहां केमिकल रिएक्शन होगा ही होगा। वहां हमने क्या चीज नोटिस की थी? चार चीजें, एक तो चेंज इन स्टेट, दूसरा change in colour, evolution of gas and change in temperature. तो इस तरह हमें पता लग गया कि केमिकल चेंजेस जहां भी दिखाई दे रहे हैं वो केमिकल रिएक्शन होंगे। फाइन, तो अब हम आगे चलें।
Hmm, fine, श्योर मैम.
ठीक, अब इसके बाद हमारे पास पॉइंट ये आता है कि जैसे हमने सबसे पहले एक रिएक्शन देखा था कि मैग्नीशियम रिबन को जब ऑक्सीजन में बर्न किया तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, ये तो हमने बोलचाल की भाषा में बोला।
Hmm
अब हम क्योंकि केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो हम तो चाहेंगे कि ये हमको रिएक्शन के फॉर्म में दे, क्योंकि हमारा टाइटल क्या था, अगर आप नोट ध्यान रखें, yes, chemical reactions and equations.
hmm hmm chemical reaction equation hmm equation
ठीक है ना, रिएक्शन तो हमने बात कर ली कि रिएक्शन हो रहा है, केमिकल चेंज हो रहा है तो केमिकल रिएक्शन भी हो रहा है।
hmm hmm
अब इक्वेशन की भी बात कर लें।
hmm
तो इक्वेशन की जब हम बात करेंगे तो हमको जो मैग्नीशियम रिबन वाली हमने एक्सपेरिमेंट किया था, एक्टिविटी की थी, तो उसको अगर हम उसको लिखते हैं, बहुत बड़ा सेंटेंस लिखते हैं तो वो इतनी बड़ी बात लिखते जाएंगे। लेकिन जो केमिस्ट थे ना वो बहुत ही स्मार्ट थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि नहीं, इसको हम किसी इस तरह से लिखें कि ताकि हमारा काम क्विकली हो जाए, नहीं तो हम तो फिर लिखते ही रह जाएंगे, फिर डिफरेंस क्या हुआ भाषा में और साइंस में।
hmm राइट
तो केमिकल इक्वेशंस की इजाद हुई। अब यहां से जब उसको बिल्कुल शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखा गया तो इस तरह से लिख दिया गया, जिसे बोला गया कि वो वर्ड इक्वेशन है। वर्ड इक्वेशन यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैंने वर्ड जैसे मैग्नीशियम बोला था तो मैंने मैग्नीशियम ही लिख दिया, मैंने हवा बोली तो ऑक्सीजन लिख दिया और उससे जो बना वो मैग्नीशियम ऑक्साइड बोल दिया।
hmm hmm hmm
तो क्योंकि हमने उन शब्दों को हूबहू वैसा ही लिख दिया इक्वेशन के फॉर्म में, इसलिए इसे हम वर्ड इक्वेशन बोलते हैं।
hmm ओके
ठीक है ना। और जो रिएक्शन, जो सब्सटेंसेस पार्टिसिपेट करते हैं किसी रिएक्शन में, उन्हें हम रिएक्टेंट्स कहते हैं। जैसा कि आप सब देख भी रहे हैं कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ने रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया, जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करा वो हो गए रिएक्टेंट्स। ठीक है, और जो नया सब्सटेंस बना वो क्या हो गया, प्रोडक्ट, जिसको हिंदी में हम उत्पाद कह देते हैं।
product
अगर हिंदी में रिएक्टेंट्स की बात करें तो इसे हम अभिकारक कह देंगे, और जो नया सब्सटेंस बना प्रोडक्ट्स, उसको हम उत्पाद कहते हैं।
hmm hmm
तो इस तरह से हमने देखा कि वर्ड इक्वेशन हमारे सामने ऐसे लिखी गई।
hmm
अब ये भी क्लियर हो गया कि कौन-कौन सी चीजें रिएक्टेंट्स हैं और कौन-कौन सी चीजें प्रोडक्ट्स। आई होप कि बच्चों को भी ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि अगर उनसे पूछा जाए कि जो वर्ड इक्वेशन गिवन है या वो केमिकल इक्वेशन भी हो तो इसमें रिएक्टेंट्स कौन से होंगे, तो बिल्कुल आंख बंद करके आप कह सकते हैं कि जो लेफ्ट हैंड साइड में लिखे हुए होंगे एरो के लेफ्ट हैंड साइड पे, वो सारे रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसलिए वो रिएक्टेंट्स हैं।
हम्म।
और जो एरो के राइट साइड में है वो हमारे रिएक्शन के बाद बने हैं, इसलिए वो प्रोडक्ट्स हो गए और या हम उसको उत्पाद कह देते हैं। तो इस तरह से हमारे पास ये इक्वेशन बनी। अब जब साइंटिस्ट ने देखा कि अगर हम वर्ड इक्वेशन भी लिखते हैं ना तो भी बड़ा लंबा सा पॉइंट चला जाता है, तो उन्होंने क्या किया था, इसके सिंबल्स बनाए थे सभी के। तो जैसे मैग्नीशियम का सिंबल होता है Mg, तो उसको Mg लिख दिया। ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को हम O2 लिखते हैं, तो हमने उसको O2 लिख दिया। और इससे जो बना मैग्नीशियम ऑक्साइड वो बना MgO। ठीक है, ये एज सच आपको देखने में ठीक लग रहा है। तो ये आपने अगर आप नोटिस करेंगे तो हमने एक तरह से उसका ढांचा दिखाया, एक केमिकल रिएक्शन का ये ढांचा है। लेकिन क्या आपको, अगर मैं ये कहूं कि मेरे पास एक साइकिल है, ठीक है, उसमें मैंने आगे का पहिया तो ऐसा लगाया जिसका कि डायमीटर, अ, जो है वो, अ, से 1 मीटर का है, लेकिन जो पीछे का पहिया है ना वो 2 मीटर वाला है, तो क्या मेरी साइकिल बैलेंस्ड होगी?
हम्म। ओके। हम्म। नहीं।
नहीं होगी। ढांचा तो ठीक है कि साइकिल है, 2 पहिए हैं।
हम्म।
सेम बात अभी जो मैंने रिएक्शन दिखाया था आपको, जिसमें मैग्नीशियम दिखाई दिया, O2 दिखाई दिया और MgO दिखाई दिया, ये भी एक ढांचा है, स्केलेटन है, लेकिन ये कंप्लीट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में देखिए आपको मैग्नीशियम का एक, अ, मॉलिक्यूल दिखाई दे रहा है, ऑक्सीजन एटम के कितने दिख रहे हैं, 2 एटम्स दिख रहे हैं।
हम्म।
दूसरी तरफ अगर आप राइट हैंड साइड में जाएंगे, जिस तरफ एरो के बाद, तो राइट हैंड साइड में आपको मैग्नीशियम का एक ही एटम दिखाई दे रहा है, मैग्नीशियम एलिमेंट का एक ही एटम दिखा और ऑक्सीजन का भी एक दिखाई दिया, तो ये तो हमारी साइकिल इम्बैलेंस्ड।
हम्म। जी। राइट। हम्म।
तो अब क्या करना होगा? ऐसी जो इक्वेशन होती हैं ये हमारी तो इम्बैलेंस्ड इक्वेशन हो गई ना, असंतुलित।
हम्म। हम्म।
तो असंतुलित समीकरण को या इम्बैलेंस्ड इक्वेशन को हमें अब क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना होगा।
हम्म।
ठीक है, हाँ, अब इसको बैलेंस करने के लिए हमारे पास प्रोसेस है।
जी।
वो प्रोसेस क्या है, बहुत ही सिंपल सी बात है कि हमको ये बहुत जरूरी हो जाता है कि लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में दोनों तरफ उनके जो एटम्स हैं वो सेम होने चाहिए।
ओके।
बस ये बात का अगर हम ध्यान रख लें तो हमारी जो स्केलेटल इक्वेशन थी, केमिकल इक्वेशन, वो बैलेंस्ड इक्वेशन हो जाएगी। ठीक है, अब उसको बैलेंस करना क्यों जरूरी है? वो इसलिए जरूरी है, एक law of conservation of mass था जो ये कहता है कि mass can neither be created nor be destroyed.
यानी आप मास को ना तो बना सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो, बस उसका परिवर्तन कर सकते हो, किसी ना किसी दूसरे फॉर्म में एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। तो यही बात हमारी केमिकल रिएक्शन में भी सामने हमारे आती है। अब हमने क्या करना है कि इसी लॉ ऑफ जो हमारा कंजर्वेशन ऑफ मास है इसको अप्लाई करना है। इसके अकॉर्डिंगली हमारे जो total mass of the elements present in the products of a chemical reaction that has to be equal to the total mass of elements present in the reactants. यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के जो एटम्स हैं वो इक्वल होने चाहिए।
हम्म।
तो अब हम देख लेते हैं कि हम इसको कैसे करेंगे। तो एक बैलेंस करने के लिए जैसे हमने यहाँ पे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ही दिया है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, ये हमने उसका स्केलेटन भी लिख दिया, ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया। और ये बात भी क्लियर हो गई, अगर आप ये टेबल को देख लेते हैं तो आपको पता लग रहा है कि लेफ्ट हैंड साइड में मैग्नीशियम का एक है और राइट हैंड साइड में भी एक है, लेकिन ऑक्सीजन का लेफ्ट हैंड साइड में दो एटम्स हैं और राइट हैंड साइड में एक है।
हम्म।
तो अब हम इसको कैसे बैलेंस करेंगे? बहुत ही सिंपल तरीका है कि अगर हमारे पास राइट हैंड साइड में ऑक्सीजन एक है और लेफ्ट हैंड साइड पे दो है, तो अगर मैं राइट हैंड साइड के ऑक्सीजन को डबल कर दूं तो आप देखो कि दोनों तरफ दो दो हो गए।
हम्म। हम्म।
और जैसे ही हमने राइट हैंड साइड के मैग्नीशियम ऑक्साइड को दो कर दिया तो मुझे मैग्नीशियम जो लेफ्ट हैंड साइड का था उसे भी दो करना होगा,
हम्म।
उसको हमने दो कर दिया। टेबल पे आप देखिए क्लियर हो गया।
जी।
तो अब अगर आप देखते हैं इसी इक्वेशन को तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे कितने मैग्नीशियम दिख रहे हैं आपको?
हाँ जी।
दो, और राइट हैंड साइड पे भी दो, बैलेंस हो गए।
हम्म। दो। हम्म।
सेम वे दो ऑक्सीजन लेफ्ट हैंड साइड पे और दो ही राइट हैंड साइड पे, तो इस तरह से हमारी इक्वेशन बैलेंस हो गई। और अब यहाँ पर आपको कुछ ट्राई करने के लिए दिया जाता है। अगर आप पहली इक्वेशन देख रहे हैं जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड, तो आप यहाँ पर देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे एक जिंक है, राइट हैंड साइड पे भी एक है। लेफ्ट हैंड साइड पे सल्फेट जो पूरा का पूरा है वो एक है और दूसरी साइड में भी सल्फेट एक ही है। लेफ्ट हैंड साइड पे हाइड्रोजन के दो एटम्स हैं, राइट हैंड साइड पे, तो हमारी पहली इक्वेशन तो बैलेंस्ड हो गई, कोई जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि हमें हर वक्त बैलेंस ही करना पड़ता है, कभी-कभी बैलेंस भी मिल जाता है।
राइट। जी।
हालांकि इस चीज को अभी हम अगले अपने सेशन में जरूर देखेंगे कि ये बैलेंस करने के लिए कि हमें किस चीज को बिल्कुल टच नहीं करना होता, कि कई बार बच्चे एटम्स ही गिनते रह जाएं, तो इसका एक प्रोसीजर है, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
हाँ, दूसरा हमारा इक्वेशन अगर आप देखेंगे कि K I plus lead nitrate जो हमने अपनी एक्टिविटी की थी जिसमें हमारे पास पोटेशियम नाइट्रेट बना और लेड आयोडाइड का येलो प्रेसिपिटेट मिला था। यहाँ पे भी अगर आप दूर से बिल्कुल नोटिस करिए तो आपके नाइट्रेट के लेफ्ट हैंड साइड पे दो हैं, राइट हैंड साइड पे वन। तो हम इसको बैलेंस करने के लिए क्या करें, हमने नाइट्रेट को दो कर दिया।
वो कर दिया।
जैसे ही हमने नाइट्रेट को दो किया, हमारे पोटेशियम भी दो हो गए।
हम्म।
अब वो पोटेशियम दो को बैलेंस करने के लिए हमने लेफ्ट हैंड साइड पे क्या किया, पोटेशियम को डबल कर दिया, दूसरी साइड पे हमारा बैलेंस हो गया।
तो ओके।
तो this way we can see कि balancing of chemical equation is possible.
Okay, तो हमारे सभी बच्चों को ये पता चला कि किस तरह से वो Chemical Equations को बैलेंस कर सकते हैं। मैम आपने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया और actually we are running very short of time, so we have to wrap up this session.
या
हम इसे आगे नहीं ले जा सकते, लेकिन पूनम मैम हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के साइंस के स्टूडेंट्स को Chemical Reactions and Equations इस पर इतनी अच्छी जानकारी दी।
thank you.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इससे पहले कि इस सत्र को हम यहीं पर समाप्त करें, एक बहुत ज़रूरी सूचना हम आप सभी के साथ साझा करना चाहते हैं। NCERT textbooks for 2023-24 are available throughout the country. These textbooks may be purchased directly from NCERT sales counter located at New Delhi, Bengaluru, Ahmedabad, Kolkata and Guwahati. These sales counter will be functional on all the weekdays including gazetted holidays and Saturdays and Sundays as well, from 9:30 a.m. to 6 p.m. You may, uh, you may also place order for the books online through our website, that is ncertbooks.ncert.gov.in, and these books will be delivered at your doorsteps with no delivery fees. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download this from NCERT, Diksha and ePathshala website and mobile app for free. And please visit the website that is ncert.nic.in to know more about the authorized vendors. और इसके साथ मैं आप सभी से ले लेती हूँ इजाज़त, लेकिन मैं बता दूँ आपको कि छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद अपने एक और live interactive phone in session के साथ हम हाजिर होंगे जो कि टेंथ स्टैंडर्ड के इंग्लिश के स्टूडेंट्स के लिए है। और हमारी आज की पोम है अमांडा। मुझे रेणु भट्ट को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।